नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आपको थंबनेल में पता लग ही गया होगा किस चीज़ की वीडियो है। आज हम laptop को अपने इस मोबाइल फ़ोन के कैमरे से कनेक्ट करके दिखाएंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे आप laptop के कैमरे की जगह मोबाइल फ़ोन का कैमरा यूज़ कर सकते हो। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी नॉलेजेबल है, तो वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखना। तो चलिए अब जल्दी से मैं आपको सारे स्टेप्स बताता हूँ। और इसके अंदर हमें तीन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, एक तो हमारा मोबाइल फ़ोन, एक हमारा laptop, एक ये डाटा केबल। हमारी ये तीन चीज़ें यहाँ पे हमें यूज़ करनी पड़ेंगी जिसके थ्रू हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा वाईफाई से भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको इसके थ्रू बताऊंगा, क्योंकि अगर आप अगर कनेक्ट कराते हो तो इसकी कनेक्टिविटी सबसे ज़्यादा बढ़िया होती है। वाईफाई से अगर आप कनेक्ट करोगे तो कई बार आपका कनेक्शन टूट जाता है, लेकिन इससे कनेक्शन नहीं टूटेगा। तो उसके लिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको laptop में एक ऐप डाउनलोड करनी है, वही सेम ऐप आपको मोबाइल में डाउनलोड करनी है। तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको मोबाइल के अंदर वो ऐप कौन सी है जो आपको डाउनलोड करनी है। तो ये अभी हमारे मोबाइल के अंदर हमें जो ऐप डाउनलोड करनी है उसका नाम है ivcam Pro या ड्रॉइड ऐप, दोनों में से आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हो। देखो ये ivcam है और इसके अलावा ये जो नीचे ये ड्रॉइड कैम ऐप है। आप इनमें से कोई भी ऐप डाउनलोड कर सकते हो, दोनों का सेम तरीका सेम काम है, बस अलग अलग कंपनीज की है। तो आपको ये यहाँ से इंस्टॉल कर लेनी है अपने मोबाइल के अंदर और यही सेम ऐप आपको अपने laptop के अंदर भी डाउनलोड करनी है। तो laptop के अंदर आपको ये ivcam ऐप जो है ये डाउनलोड करनी है। उसके लिए आपको यहाँ गूगल क्रोम पे जाना है। तो इसके लिए आपको गूगल क्रोम पे जाना है और यहाँ पे आपको ivcam Pro download लिखना है, जो कि मैंने ऑलरेडी जब डाउनलोड की थी तो लिखा था। तो आपको ये डाउनलोड करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो इनमें से किसी भी ऑप्शन पे जाके आप क्लिक कर सकते हो। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका आगे ऑप्शन आ जाएगा कि आपको ये जो ऐप है कैसे डाउनलोड करनी है और क्या क्या इसकी प्रोसेस है। तो यहाँ से आपको ये डाउनलोड कर लेनी, फ्री डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो आगे इसका ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से जैसे कट करोगे तो यहाँ पे आपका ये ऐप डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ नीचे एक ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है इसलिए मैं इसको डाउनलोड नहीं करूँगा। ये मेरी ivcam है और ये ड्रॉइड ऐप है, मैंने दोनों डाउनलोड कर रखी है। तो अभी फ़िलहाल हमने ivcam डाउनलोड की थी और यहाँ मोबाइल में मैंने डाउनलोड कर ली है। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जैसे मेरा ये वन प्लस का मोबाइल है तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है। अगर आपका डेवलपर ओपन ऑप्शन ओपन नहीं है तो आपको अबाउट फ़ोन में जाके यहाँ पे आपको बिल्ड नंबर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप बिल्ड नंबर पे क्लिक करोगे तो देखो मैं ऑलरेडी डेवलपर हूँ। अगर आपके में नहीं है तो आपको तीन चार बार क्लिक करना है तो आप डेवलपर बन जाओगे। उसके बाद आपको बैक आना है और आपको यहाँ पे सिंपली डेवलपर ऑप्शन ओपन करना है या ढूंढना है, या अगर आपको पता है तो डेवलप, तो आपको यहाँ डेवलपर ऑप्शन के अंदर जाना है। डेवलपर ऑप्शन के अंदर मैं यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन को ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर आपको यहाँ पे तो आपको डेवलपर ऑप्शन के अंदर जाना है। आपको यहाँ डेवलपर सर्च कर लेना है। मैंने डेवलपर सर्च कर लिया है। डेवलपर ऑप्शन आपको ऑन कर लेना है। जैसे मेरा अभी ऑन है, ये ऐसे ऑफ होगा आपका। अगर ऑन है तो अच्छी बात है, आपको ये ऑन कर लेना। जैसे आप ऑन करोगे तो आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिलेगा USB डिबगिंग का, तो आपको सिंपली इसको ऑन कर लेना है। जैसे आप इसको ऑन कर लोगे तो आपका यहाँ पे अपने डाटा केबल को आपको यूज़ करना है। इसके बाद आपको डाटा केबल को यहाँ पे सिंपली कनेक्ट करना है और उसके बाद आपको डाटा केबल को यहाँ फ़ोन से कनेक्ट करा लेना। जैसे आप फ़ोन से इस डाटा केबल को कनेक्ट करा लोगे तो आपकी यहाँ पे आ गया है कि टेप टू टर्न ऑफ, ये आपकी ऑन है डीबगिंग। तो आपको यहाँ पे ivcam ऐप को laptop के अंदर ऑप्शन ओपन कर लेना है और इसी ऐप को आपको मोबाइल के अंदर ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट देखो ये कनेक्ट हो गया है। अभी आप देख सकते हो कि मेरा जो मोबाइल है वो अभी यहाँ laptop से कनेक्ट हो चुका है। अगर आप देखोगे तो देखिए ये हमने ये कनेक्ट कर लिया है और अब हमारा जो मोबाइल है वो laptop के कैमरे की जगह पे यूज़ हो रहा है और हम इससे जो भी चाहें अपना रिकॉर्ड कर सकते हैं और जो कैमरे की क्वालिटी है वो हम बढ़ा सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन स्ट्रीमिंग करनी है उन सब में आप इसको यूज़ कर सकते हो और, और भी काफ़ी ऐप्स हैं जहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो ऑनलाइन। तो ये इसका सिंपल सा स्टेप है, कुछ नहीं करना आपको, सिंपली बस सेम ऐप laptop में डाउनलोड करनी है और सेम ऐप को आपको मोबाइल में डाउनलोड करनी है और आपको सिंपली कनेक्ट करना है। और मे बी आप पहली बार जब कनेक्ट कराओगे तो आपको यहाँ पे दो तीन ऑप्शन मिलेंगे कि आपको वाईफाई से कनेक्ट कराना है या फिर आपको डाटा केबल से कनेक्ट कराना है। तो आपको यहाँ पे डाटा केबल से कनेक्ट पे ओपन ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपकी ऐप यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी और आप इसको यूज़ कर पाओगे। तो ये इसका सिंपल सा प्रोसेस है। मेरे को पसीने भी आ गए हैं वीडियो बनाने में और वीडियो में बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप चाहते हो कि ड्रॉइड कैम से आप कैसे इसको कनेक्ट कराओगे तो उसके लिए भी मैं अगर वीडियो बना दूंगा। अगर आपको उसकी रिक्वायरमेंट है तो आप मुझे कमेंट कर देना उस चीज़ को। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।